आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छी वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आ रही है एमडीएसएल की तरफ से। बम्पर वैकेंसी होने वाली है। टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसी है इसमें दस सौ इकतालीस पोस्ट के लिए इसमें वैकेंसी आउट की गई है। डिप्लोमा, बीटेक और आईटीआई तीनों वालों के लिए इसमें वैकेंसी है। फ्रेशर एलिजिबल है और ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखते रहिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज जो हमारा चैनल है उस पर अंठावन हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, तो मैं आप लोगों को दिल से thank you बोलना चाहता हूं। अब जो हमारा चैनल है अंठावन हज़ार लोगों की एक फैमिली बन चुकी है। जो लोग अभी तक सब्सक्राइब किए हैं उनको भी thank you, जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनको भी thank you. कम से कम जो लोग वीडियो, कुछ लोग हैं वीडियो देख लेते हैं चल जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कुछ लोग हैं सब्सक्राइब करके वीडियो देखते हैं। तो जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं उन लोग से रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपकी इच्छा हो तो। मैं ऐसे ही आप लोग के लिए मेहनत करता रहूँगा, जो भी वैकेंसी है आप, आपके लिए लाता रहूँगा। तो आप लोग ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। जल्द ही साठ हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट कीजिए और भी इस फैमिली को बड़ा करना है। इसी तरह से आप लोग प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा तो ज़रूर से जो फैमिली है वो और बड़ा होगा। तो चलिए अब डिटेल्स में डिस्कस करते हैं इस जो जॉब्स और वैकेंसी की नोटिफिकेशन को। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है Mazagon dock ship builders limited की तरफ से वैकेंसी आ रही है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग में आता है। जरूर से आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। भारत सरकार का उपक्रम है, आप लोग जरूर से इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पंचानवे ऑब्लिक दो हज़ार बाईस। और इसमें आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे application are invited from Indian nationals. All India से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन जो इन्वाइट किया गया है बारह सितंबर से लेकर के तीस सितंबर दो हज़ार बाईस के बीच में। तो आज ग्यारह सितंबर है, कल से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आप लोग को मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। आपको इसमें डिप्लोमा, बीटेक और आईटीआई तीनों वालों के मिला करके ये टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है दस सौ इकतालीस है, जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी आईटीआई वालों के लिए है और डिप्लोमा बीटेक दोनों वालों के लिए वैकेंसी है। तो मैं आपको आगे बारी बारी से एक एक करके सभी कुछ डिटेल्स में बताऊंगा। चलिए अब बात करते हैं इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल्स की। तो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग आपको यहाँ पर ग्रेड देख जाएंगे, देखने के लिए मिल जाएगी और उसमें क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है और उसमें एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है कि नहीं है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इनकेस अगर किसी वैकेंसी में किसी पोस्ट में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड होगा तो वहाँ पर आपको मेंशन होगा one year ship building experience is compulsory, लेकिन जिसमें मेंशन नहीं होगा उसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। तो ऊपर से जो आपको यहाँ पर वैकेंसी दिख जाएगी ये सभी आईटीआई वालों के लिए है, जिसमें अप्रेंटिसशिप नेसेसरी है। अगर आप लोग अप्रेंटिसशिप किए हैं कहीं पर भी या आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। किसी किसी पोस्ट में मेंशन नहीं होगा तो उसमें ज़रूरी नहीं है, आप लोग उस पोस्ट या ट्रेड से किए हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। तो डायरेक्ट मैं आपको डिप्लोमा बीटेक वालों पर चलता हूँ, आप लोग इसको देख लीजिएगा। आईटीआई वालों स्लाइड करके एक नंबर सीरियल नंबर एक से लेकर के बाईस नंबर सीरियल तक आपका यही आईटीआई वालों से रिलेटेड अलग अलग ट्रेड में वैकेंसी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर बाईस नंबर का जो पोस्ट है यहाँ से नीचे आपको डिप्लोमा वालों के लिए दिखेगी, जिसमें कि फर्स्ट नंबर है मैकेनिकल वालों के लिए, आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे।
Must have passed full time three year का अगर आप लोग डिप्लोमा कर रखे हैं मैकेनिकल या शिप बिल्डिंग और मैरीन इंजीनियरिंग में, तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। देख सकते हैं कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद की जो पोस्ट है इसमें आपका थ्री ईयर का डिप्लोमा अगर आप लोग पास हैं इलेक्ट्रिकल या पावर इंजीनियरिंग में या ट्रिपल इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, और भी यहाँ पर एलाइड ब्रांच यहाँ पर दी गई है, ये सभी ब्रांच से भी अगर आप लोग कर रखे हैं तो आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद की जो नेक्स्ट पोस्ट है इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें आपका must have completed full time three year का डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल या mechanical and industrial engineering, mechanical and production engineering, production engineering और मैरीन इंजीनियरिंग। तो ये सभी से अगर आप लोग कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। लगभग लगभग सभी ब्रांच के लिए दी गई है, तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा। उसके बाद की जो 28 नंबर पोस्ट में है इसमें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, आप अगर डिप्लोमा और डिग्री बीटेक और डिप्लोमा किए हैं तो इसी पोस्ट में एलिजिबल है, और दूसरे पोस्ट सब में आपको दिया गया है कि आपका ओनली डिप्लोमा होना चाहिए और एक इस पोस्ट में भी दिया गया है। तो पहले इस पोस्ट को देखिए, यहाँ पर अगर आप लोग डिप्लोमा या बी बी टेक कर रखे हैं मैकेनिकल या शिप बिल्डिंग या मैरीन इंजीनियरिंग में तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। वन ईयर का शिप बिल्डिंग एक्सपीरियंस इसमें कंपलसरी है। उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट जो है इसमें आपको must have passed full time three year का डिप्लोमा और फुल टाइम डिग्री, यानी कि इसमें अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं ये सभी ब्रांच से तो अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें कि है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैरीन इंजीनियरिंग। और सभी में आपको ओनली डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है, और अगर आप लोग बी बी टेक कैंडिडेट हैं तो यही बस वैकेंसी है आपका। इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और मैरीन इंजीनियरिंग से अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। बाद बाकी की जो वैकेंसी है उसमें आपको ओनली जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा है वो लोग एलिजिबल हैं, ओनली डिप्लोमा क्वालिफिकेशन मेंशन किया गया है। उसके बाद एक पोस्ट है, इसमें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, इसमें सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, प्रोडक्शन, इसमें आपको डिप्लोमा अगर आप लोग कर रखे हैं ये सभी ब्रांच से सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, प्रोडक्शन से तो अप्लाई कर पाएंगे। इसमें और एक चीज़ प्रेफरेंस दिया जाएगा उन कैंडिडेट को जिनके पास ये A D I S certificate होंगे, उन लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा, नहीं भी है तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद की जो पोस्ट है इसमें आपको फुल टाइम थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स या ship building and telecommunication, instrumentation और कंप्यूटर इंजीनियरिंग। तो ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग अप्लाई इसमें डिप्लोमा कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, सिविल वाले में भी कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है और ये सभी ब्रांच में भी कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, तो ज़रूर से इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसके बाद की पोस्ट जो है इसमें आपको आईटीआई वालों के लिए क्वालिफिकेशन है और नीचे में आपको और भी सारे पोस्ट दिख जाएंगे, तो जिसमें आप एलिजिबल होंगे उस पोस्ट में ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। टोटल इसमें 41 अलग अलग कैटेगरी की पोस्ट है, जिसमें जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे उसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर सबको एक जगह कंबाइंड करके बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ग्रुपिंग ऑफ डिसिप्लिन इंजीनियरिंग, यहाँ पर आप लोग को ये ब्रांच दिख जाएगा जिसमें mechanical, electronics, electrical, computer science, IT और सिविल दिया गया है, जिनमें कि यहाँ पर इसके जो भी सब ब्रांच या एलाइड ब्रांच है यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो इनमें से किसी भी ब्रांच से अगर आप लोग कर रखे हैं बी बी टेक या डिप्लोमा सॉरी डिप्लोमा, तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जिसमें डिप्लोमा मेंशन है उसमें ओनली डिप्लोमा, और जिसमें डिप्लोमा और बीटेक या डिग्री मेंशन है उसमें आप लोग अप्लाई कर पाएंगे बीटेक वाले। चलिए अब बात करते हैं सैलरी की। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ग्रेड पे जो या पे स्केल है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। आप लोग अपने अनुसार से देख लीजिएगा, जो भी आपका पोस्ट हो उसके अनुसार से किस ग्रेड में आता है और ग्रेड के अनुसार से यहाँ पर सैलरी दी गई है, जिसमें कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा बाईस हज़ार से लेकर के तिरासी हज़ार एक सौ अस्सी आपको इस सबसे अपर आपको सैलरी यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। और उसके नीचे आपको यहाँ पर ये सभी पोस्ट के लिए अलग अलग ग्रेड के अनुसार से अलग अलग सैलरी आपको मिलने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर आपको एज लिमिट देखने के लिए मिल जाएगा। मैक्सिमम एज लिमिट 38 ईयर्स इसमें रखा गया है और मिनिमम एज लिमिट आपका 18 ईयर्स रखा गया है। 1 सितंबर आपको 2022 के अनुसार से कैलकुलेट किया जाएगा। और कुछ रिलैक्सेशन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इनमें आपको अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से अगर आपका एज जो है वो 38 ईयर्स से ज़्यादा हो गया है उस केस में। ये जो वैकेंसी बात करें तो आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर है। आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है ये थ्री ईयर का रहने वाली है, जो कि एक्सटेंड किया जा सकता है वन प्लस वन ईयर, यानी कि टोटली जो ये वैकेंसी है आपका फाइव ईयर तक के लिए आपका रहने वाली है। इनकेस आपका जो परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री रहता है तो आपको वन प्लस वन ईयर बढ़ाया जा सकता है बेस्ड ऑन प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट के अनुसार से। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो फ्रेशर हैं उन लोगों को जरूर से ट्राई करना चाहिए, क्योंकि जब भी आप कहीं पर भी काम करोगे तभी आपके पास एक्सपीरियंस आएगा। और अभी आपको पता होगा बहुत सारे वैकेंसी निकलती है जिसमें एक्सपीरियंस पहले से ही रिक्वायर्ड रहता है, तो आप लोग को ट्राई करना चाहिए। ये आपका जो अभी यहाँ पर अगर किसी का भी सिलेक्शन हो जाएगा तो इसमें अगर आप काम कीजिएगा, तीन साल ही काम कीजिएगा या पाँच साल काम कीजिएगा तो आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस हो जाएगा। तो ये आपको बहुत ही बड़ी काम की चीज़ होगी। जब भी कोई वैकेंसी निकलेगी उसमें आप ज़रूर से एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। बात करें इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसका रिटन टेस्ट के आधार पर होने वाली है। तो उसमें जो भी आप परफॉर्मेंस करोगे उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। यहाँ पर आप लोग सिलेक्शन क्राइटेरिया इस तरह से दिया गया है, जिसमें रिटन टेस्ट, एक्सपीरियंस और ट्रेड या स्किल टेस्ट के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है, जिसका वेटेज यहाँ पर दिया गया है। इनकेस जिस भी पोस्ट में एग्जाम सॉरी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है उस पोस्ट में आपको इस तरह से रहेगा, आपको 20 मार्क दिया जाएगा एक्सपीरियंस का और आपको टोटल 80 मार्क का आपका होगा। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिसमें जो पोस्ट में आपका एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है उनमें आपको फिफ्टी फिफ्टी रहने वाली है। फिफ्टी मार्क का आपका एग्जाम्स होगा और फिफ्टी मार्क्स आपका ट्रेड या स्किल टेस्ट होगा। तो इसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। इसमें डिटेल्स में इसका दिया गया है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो इसमें डिटेल्स में इसका सिलेबस भी दिया गया है, आप लोग इसको डाउनलोड करके देख लीजिएगा। अब बात करते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा या Official Website का लिंक दे दूंगा, तो उस पर क्लिक करके आप लोग जाइएगा इसके करियर सेक्शन में। वहाँ पर ऑनलाइन रिक्रूटमेंट का आपको ऑप्शन दिखेगा, नॉन एग्जीक्यूटिव का दिखेगा। वहाँ पर आपको नॉन एग्जीक्यूटिव टैब में क्लिक करके रजिस्टर कर लेना है और आप लोग उसके बाद इसको अप्लाई कर लीजिएगा। कल से जाइएगा अप्लाई करने के लिए, क्योंकि लिंक एक्टिवेट कल से होगा। आज मैं आज ग्यारह सितंबर है, बारह सितंबर से आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। बारह सितंबर से लेकर के तीस सितंबर के बीच में आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हैं। यहाँ पर आपको इसका शेड्यूल दिया गया है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स में आप लोगों को मैंने इसका स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट बता ही दिया।
और ऑब्जेक्शन आपका करने का जो 22 अक्टूबर 2022 तक रहने वाली है। और tentative date for announcement of online examination जो है आपका 5 नवंबर 2022 को इसमें किया जाएगा। तीस तीस सितंबर तक आपका इसमें एग्जाम सॉरी आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है। तीस सितंबर तक आप लोग अप्लाई कीजिएगा और 15 अक्टूबर तक बता देगा कि कौन लोग इसमें जो एलिजिबल हैं, कौन लोग एलिजिबल नहीं है। उसके बाद आप लोग 22 अक्टूबर तक क्लेम कर पाओगे और 5 नवंबर को आपका एग्जामिनेशन होने वाली है। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। और भी चीज़ इसमें दिया गया है सिलेबस वगैरह, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। पेमेंट कैसे करना है लास्ट पेज में इसका इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिया गया है, तो आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, या मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा इस पीडीएफ को, तो वहाँ पर आप लोग इसको आसानी से देख पाओगे। और इसमें अगर एलिजिबल होंगे तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी जमा करने का इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दी गई है, इसको देख करके आप लोग एप्लीकेशन फ़ी जमा कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.